दोस्तों welcome है आप सब लोगों का मेरे चैनल Bunick Talks पर। आज मैं बात करने जा रहा हूँ DD Free Dish के बारे में। किस नाम से लॉन्च हुआ था, कब लॉन्च हुआ था, किसने लॉन्च किया था, कौन ओनर है, सारी जानकारी आज इस वीडियो में दूंगा। स्टार्टिंग से एंड तक वीडियो को जरूर देखना। लेकिन इससे पहले अगर आप कोई एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन फ्री डिश के बारे में या किसी भी डीटीएच के बारे में जानना चाहते हैं तो आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरे Facebook, Instagram और Twitter अकाउंट पर जाकर भी। और इसके अलावा अगर आप किसी टेलीकॉम ऑपरेटर जैसे एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन, जियो के बारे में जानकारी लेना चाहेंगे तो आप सब्सक्राइब करिए मेरे second channel Bunick telecom talks को भी। इन सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में नीचे की तरफ मिल जाएंगे, जाइए और चेक कीजिए, जरूर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो मैं बात करने जा रहा हूँ DD Free Dish के बारे में। देखिए DD Free Dish जो है ये नाम इसको बाद में दिया गया था DDdirectPlus के नाम से। जी हाँ, DDdirectPlus के नाम से लॉन्च किया गया था DD Free Dish को 16 दिसंबर 2004 को honourable prime minister doctor Manmohan Singh ji के द्वारा। जी हाँ, 2004 में हमारे जो प्राइम मिनिस्टर थे डॉक्टर मनमोहन सिंह जी थे, उनके द्वारा इसको 2004 में लॉन्च किया गया था। और इसकी जो चैनल कैपेसिटी ली गई थी सिर्फ थर्टी थ्री, तैंतीस चैनल के साथ इसको लॉन्च किया गया था। और आर, और यहाँ पर कुछ थोड़े बहुत ही रेडियो चैनल्स यहाँ पर देखने को मिलते थे। तो अगर मैं बात करूँ आज की, आज 2019 दिसंबर आने वाला है और लगभग 15 साल DD Free Dish को हो चुके हैं। DDdirectPlus के नाम से लॉन्च हुआ था, लेकिन उसके कुछ टाइम बाद, कुछ साल के बाद इसको DD Free Dish नाम दिया गया था। और इसके जो ओनर थे वो है प्रसार भारती और दूरदर्शन। जी हाँ, डीडी का मतलब है दूरदर्शन। और यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर बहुत से ई ऑक्शन हुई, बहुत से चैनल गए और आए। इस लिस्ट में देख सकते हैं ये सभी के सभी फ्री टू एयर चैनल आपको DD Free Dish पर देखने को मिले भी हैं और अभी भी देखने को मिल रहे हैं। और कुछ एक चैनल जो है ई ऑक्शन के बाद जो अपना टाइम पीरियड है, टाइम पीरियड ख़त्म होने के बाद रिमूव भी हो चुके हैं और नए चैनल रिप्लेस कर दिए जाते हैं हर ई ऑक्शन में अगर वो पार्टिसिपेट करते हैं। जी हाँ, तो DD Free Dish जो यहाँ पर है, इसके लिए आपको क्या करना होता है, एक सिर्फ वन टाइम कॉस्ट देना होता है। लगभग मैं कह सकता हूँ सिर्फ पंद्रह सौ रुपये के आसपास आपको कॉस्ट देनी होती है। एक सेट टॉप बॉक्स और एक दो फीट का डिश एंटीना आपको लेना होता है। जी हाँ, और उसके बाद कोई भी चार्जेस आपसे नहीं लिया जाता है, जैसे कि पेड डीटीएच को आपको देना पड़ता है। और अब तो पेड डीटीएच ने भी 153 सिर्फ फ्री टू एयर चैनल्स के देने पड़ते हैं, लेकिन इस DD Free Dish में आपको कुछ भी नहीं देना पड़ता है। सिर्फ एक बार पेमेंट देने के बाद, एक बार पैसा देने के बाद, उसके बाद आप लाइफ टाइम इसको बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं। और हर बार यहाँ पर नए नए चैनल्स आपको देखने को मिलते हैं, हर बार ई ऑक्शन यहाँ पर, क्योंकि प्रसार भारती अब बहुत ही अच्छा लेकर जा रहा है DD Free Dish को। तो सिर्फ मैं बात कर रहा था कि 33 चैनल के साथ लॉन्च किया गया था। और अगर आज मैं इस टाइम की बात करूँ तो 104 लगभग स्टैंडर्ड डेफिनेशन के चैनल यहाँ पर आपको देखने को मिल रहे हैं और 40 रेडियो चैनल्स के आसपास आपको DD Free Dish पर देखने को मिल रहे हैं, जो 2004 के मुकाबले काफ़ी ज़्यादा हैं। कह सकते हैं कि सिर्फ 33 दूरदर्शन के चैनल के साथ लॉन्च हुआ था और आज यहाँ पर प्राइवेट चैनल भी काफ़ी हैं और दूरदर्शन के चैनल भी उस टाइम से लेकर अब तक काफ़ी बढ़ा दिए गए हैं। जी हाँ, अगर मैं बात करूँ डीडी उर्दू, डीडी किसान, कुछ इस तरह के चैनल ये 2004 के बाद ही लॉन्च किए गए हैं दूरदर्शन की तरफ से भी और बहुत से प्राइवेट चैनल भी यहाँ पर बढ़ा दिए गए हैं। और आगे फ्यूचर की अगर मैं बात करूँ DD Free Dish की, तो हाँ, इससे पहले मैं एक बात बता देता हूँ, यहाँ पर एक एम पी जी फोर भी यहाँ पर लॉन्च कर दिया गया है। पहले जो सभी चैनल थे एम पी जी टू क्वालिटी के अंदर आपको देखने को मिलता था, लेकिन एक फ्रीक्वेंसी यहाँ पर एम पी जी फोर की भी आ चुकी है, जिसमें आपको 20 से 22 चैनल एक्स्ट्रा देखने को मिल रहे हैं अगर आपके पास M P G four D D free dish का सेट टॉप बॉक्स है। तो अगर मैं फ्यूचर की बात करने जा रहा था, फ्यूचर में अगर मैं बात करूँ, फ्यूचर में सभी के सभी M P G two channels हैं एम पी जी फोर के अंदर कन्वर्ट होने जा रहे हैं प्रसार भारती की तरफ से। जी हाँ, अभी आपके पास M P G two set top box होगा, 35 मिलियन सब्सक्राइबर हैं, क्योंकि बहुत से सब्सक्राइबर को नहीं पता है एम पी जी फोर कंटेंट के बारे में, सो एम पी जी टू ही सेट टॉप बॉक्स वो यूज़ कर रहे हैं। तो धीरे धीरे DD Free Dish अपने सभी एम पी जी टू को एम पी जी फोर के अंदर लेकर आने जा रहा है। इसके अलावा हाई डेफिनेशन के चैनल भी आपको DD Free Dish के अंदर देखने को मिलेंगे। फिलहाल डीडी न्यूज एच डी और डीडी नेशनल एच डी ही आपको देखने को मिल रहा है अपने एम पी जी फोर के सेटअप बॉक्स पर, एम पी जी टू पर नहीं है। और फ्यूचर भी इसका यही है, आगे चैनल में इंक्रीजिंग भी होगी और कुछ प्राइवेट चैनल भी हाई डेफिनेशन के अंदर आपको देखने को मिलते हैं, मिल, मिलते रहेंगे, मिलेंगे ज़रूर। कह सकते हैं DD Free Dish आपके लिए फ्री में बहुत ही अच्छा, क्योंकि अभी जो है यहाँ पर एक सौ तिरपन रुपये हमें फ्री टू एयर चैनल्स के लिए पेड डी टी एच पर देने पड़ते हैं। तो फ्री डिश आपके लिए बहुत ही अच्छा फ्यूचर में करने जा रहा है प्रसार भारती। दूरदर्शन के कंटेंट भी चेंज होंगे, प्राइवेट चैनल भी बहुत अच्छे आएंगे, हाई डेफिनेशन में भी आएंगे, एम पी जी फोर में भी आएंगे। तो यही हिस्ट्री थी, यही स्टोरी थी DD Free Dish D D direct plus को लेकर। जी हाँ, DDdirectPlus के नाम से। और फ्यूचर में सुनने में आ रहा है कि शायद DD Free Dish का नाम भी चेंज हो जाए, लेकिन फ़िलहाल अभी तक आ, कोई प्रसार भारती की तरफ से न्यूज़ देखने को नहीं मिली है, लेकिन सुनने में ज़रूर आया था। तो यही थी DD Free Dish को लेकर जानकारी। जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें, और मेरे द्वारा अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें और शेयर करें। सही वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
ਕਰਾਈ ਫਿਰੇ ਰਿਮ ਕਾਰ ਦੇ, ਕਹਿੰਦਾ ਦਿਲ 'ਚ ਬਣਾਉਣਾ ਘਰ ਮੁਟਿਆਰ ਦੇ। ਸ਼ਰੇਆਮ ਫਿਰਦਾ ਵਜਾਉਂਦਾ ਗੀਤ ਨੀ, ਸ਼ਰੇਆਮ ਫਿਰਦਾ ਵਜਾਉਂਦਾ ਗੀਤ ਨੀ, ਮੰਨਦਾ ਨਾ ਕੂਲ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਨਾ ਡਰਦਾ।